दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग वन रक्षक, वन पाल और पटवार और इसी तरहें की जितने भी कॉंपिटिटिव एक्जाम्स है उनके लिए important topic discuss करने जा रहे हैं इंडिया जीके का दोस्तों देशा के आप जान रहे हैं पिछले काफी दिनों से हम लोग ने सीरीज स्टार्ट की हुई या इंडिया जीके की उसी सीरीज से related हम लोग इस वीडियो में questions को discuss करते हैं आज की जो हमारा topic है वो है दिल्ली सल्तनत का वीवरन दोस्तों दिल्ली सल्तनत के जितने भी राजय थे राज़ा थे उन सभी के बारे में हम लोग आज की वीडियो में चर्चा करेंगे तो चलिए वीडियो को बिना time west की वे स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहला question कहता है बंगाल पर वीजय करने वाला मुहमद गोरी का सेनापती कौन था जिसने बंगाल पर वीजय की मुहमद गोरी ने किसने की मुहमद गोरी ने की उनका सेनापती कौन था ठीक है तो सेनापती था दोस्तों उनका इल्तुतमिश कौन था इल्तुतमिश तो सेनापती ने बनाई इसलिए उसका जो नाम है वो यहाँ पे इसके साथ जोड़ा जाता है तो इलतुतमीश इसका क्या हुजए करेक्ट ओप्शन हो जाएगा नेश्ट कुशन के अगर हम लोग बात करें तो कहता है सरवर उल मुल्क के बाद जोनपूर का सुल्तान मुबारक शाह हुआ उसका पूरा नाम क्या था पहले जो सुल्तान था वो था सरवर उल मुल्क उसके बाद जोनपूर जो है जोनपूर उसका सुल्तान मुबारक शाह उ यह बात नात्र हो हो हम्ध रहो थो आठाएप यहां लिए यहां पर इक नहीं करनी है। नेक्ष्ट किशन है ुबराहिन शर्की का उत्रादिकारी को फाइब दोसτα मुहिंम्मध ws. अब बात करें उत्रादिकारी क्या होता है। दोस्तो वारिस ठीक है ना यानि कि जो चल और चल संपती का वारिस होता है वो होता है उत्रादिकारी यानि कि इसके मरने के बाद जो राजगदी थी वो इसको मिली मुहम्मद शा को मिली ठीक है ना तो 20 का क्यों जो है क्रेक्ट और अप्षन हो जाएगा मुहम्मद शा नेक्ट कुछन है दोस्तों शरकीवंस का अंतिम सुल्तान कौन सा था तो शरकीवंस का सबसे अंतिम का जो सुल्तान था वो था हुसेन शा ठीक है दोस्तों उसका नाम क्या था हुसेन शा था उसके बाद शरकीवंस ने जो है वो राजगदी छोड़ दी थी ठीक है अब फिर उनके कोई भी सुल्तान जो है वो राज्य में नहीं आए तो एस का क्या है क्रेक्ट अप्शन हो जाएगा नेक्स्ट कुछन है मालवा के खलजी वंश का संस्तापक कौन था ठीक है ना मालवा का खलजी जो वंश था उसका संस्तापक जो था दोस्तों वो था अलप खां कौन था अलप खां ठीक है ना अलप खां तो सीज का क्या जो है क्रेक्ट अप्शन हो जाएगा बात करें गुजरात की तो आज का करन टोपिक ही हम उठा लेते हैं गुजरात की जो राजदानी है वो क्या है दोस्तो गांधी नगर है क्या है गुजरात की राजदानी गांधी नगर है और हमारे माननी है क्या ज़ेगा correct option हो जाएगा next question है दोस्तो कश्मीर का पहला मुशलमान शाचक कौन सा था कश्मीर का सबसे पहला जो मुशलमान शाचक था जिसने कश्मीर पे अपनी सल्तनत कायम की थी वो था सम्शुदिन शाह कौन सा था शम्शुदिन सा ठीक है न यहाँ पे आप देखिएगा सारों में शाह सा है तो confused नहीं होना है शम्शुदिन साह जो है दोस्तों वो क्या था कश्मीर का सबसे पहला मुसलमान शाचक था बात करें कश्मीर की कंबाइन थे जम्मू और कश्मीर पहले अब अलग-अलग हो गए है भारत का में अब आप देखोगे तो उपर उपर जो ऐसे होता था था ना हम यहाँ पे लिखते थे जी एंड की अब उसको दो पार्ट में कटा गया जम्मू एंड कश्मीर इस का क्श्मीर का सबसे महान शाषक कौन सा था गुजरात का हमने पढ़ लिया कौन था ठीक है ना महमूद बेगत अब जो है कश्मीर का सबसे महान शाषक जो है कौन सा था तो कश्मीर का सबसे महान शार्षक माना जाता है ठीक है न दोस्तों तो सीस का क्या हो जाएगा अब बात करते है उडिसा की उडिसा की राजदानी क्या है वो उनेश्वर है, साथ के साथ मैं यह इसलिए concept के लिए करा रहा हूँ, ताकि आपके साथ-साथ एक जैसे कहते है ना, एक तीर से दो निशाने, यानि कि एक साथ आपके concept के लिए रहा हूँ, उरिसा के मुख्या मंतरी के हम लोग बात करें, तो नवीन पतनायक जो है, वो उ पुडिसा की सबसे देखने लाइक जगे है वह, जगनात मंदीर, उसका निरमाता था अनतवरमाण, ठीक है, नेक्टक्शन है दोस्तो जोदपूर के अनिरमाता कौन तो जोदपूर के प्रसीद दूरग का अंद्रिमाता दोस्तों जैसा नाम से पता लग रहे है जोद यानि की जोदा ठीक है ना तो सीज का क्या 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 पूरा नाम था दोस्तों राव जोदा क्या नाम था इसका पूरा राव जोदा इसका पूरा नाम था ठीक है तो सीज का क्या हो ज़ाए क्रेक्ट ऑप्शन हो जएगा next question मेवार रजे के परसीद दूरग कुंबल गड़ का अंद्र माता कौन था तो मेवार राजे का परसीद दूरग था कुंबल गड़ उसका अंद्र माता कौन था आपको सभी को पता ही है महाराना कुंबा देखो नाम से बता यह नहीं माइने में बताऊं तो होता है विजे इक रहे ठीक है ना तो सीस का क्या क्रेक्टर उप्षन होज़ेगा महाराना कुंबा नेक्ट कुछन है दोस्तो किस मुगल बादिशा ने खान देश को समराजय का अंग बना लिया था खान देश यानि कि मुसलिम समझाय का किस मुगल बादिशा ने खान देश को समराजय का अंग बना लिया था तो वो मुगल बादिशा दोस्तो अकबर ठीक है ना अकबर ठीक है तो बीस का क्या हो जाए करेक्टर उप्षन होजएगा जो की काफी महान शाषक के रूप में भी जाना जाता है नेक्ट कुछन है द दोस्तो वारंगल के सबतंतर राजय का अंत किस बहमन सुल्तान ने किया तो वारंगल के सबतंतर राजय का अंत जो है वो किया था दोस्तो अहमद शाह ने अहमद शाह क्या था बहमन शाह सुल्तान था ठीक है ना यह अलग अलग इनके वंश्त थे यह बहमन शाह था ठीक है दोस्तों बता सकते हैं करनाटक की राज़ानी क्या है बेंगलूरू है देखो बाई जो लोग वीडियो को एग्णूर कर रहे हैं उन्हें तो नुक्सान हो गई होगा ठीक है न लेकिन जो लोग वीडियो देख रहे हैं एक क्योशन में आपको दस दस कौनसेप्ट एक साथ सी शहेर अब देखो कितनी चीजजें आपको साथ मैंने डिस्कस कर ले then को जाईगा next question है दोस्तो मलिक इहमत ने किस तराज्ञहे की सथापना की मलिक इहमद ने जो है दोस्तों वो सथापना की थी एहमद नगर की बात करें एहमद नगर डी आप देखो माराव जोद्पूर बना दिया जी अर इस तरह से मलीक अहमद ने एहमद नगर राजी को नाम नहीं है। तो मतलब में टाइम लिगाना ही नियाए मलीक अहमद देखो, इह माजा क्रेक्टोफशन हो जाएगा नेक्ट बैहमनीक शाषन में अतृफ क्या इसक्रा राज750 होगी हमाद्क झूद्क स्थापना कब हुई दोस्तों तो विजनगर का उत्तर में विस्तार किस राजय ने रोका था तो वह रोका था दोस्तों बहामनी ने ठीक है ना बहामनी ने रोका था बीस का क्या है क्रेक्ट ओप्शन हो जाएगा नेक्ट कुछन दोस्तों से पहले मैं आपको बता दू देखो चैनल में प्लेलिस्ट भी है वो भी आप देखते रहिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है दोस्तों रामबान है आप लोगों के लिए ठीक है ना घर बेठी ग्रूप है उसका लिंक नीचे डिसक्रिप्शन दिया उसमें जोइन हो जाओ उसमें बोलो कोई डाउट है परसनली कोंटेक्ट करना जाते हैं आपके लिए ना सर्वीस हैल्प्लाइन 24-7 मेने ओन की हुई है ठीक है ना तो गबराने कोई बात नहीं है ठीक है तो बस वीड सावा करन two से स्यार्ट बम है ऩश्चन इस эти स्याम स्यां पॉल प्वार कोल करना भार दूझेस à खेष्चान गहां को घृता अब यहां पर देखिए हुआ हरीर द्वित्या बेकिन यहां रखना हरी तो बुदे 뜨ane के लिए गुवाई जाते है ना तो 20 का क्या हो जाए क्रेक्ट ओप्शन हो जाएगा तो दोस्तों ये थी आज इंडिया जी के के बहुत ही प्यारे प्यारे और बढ़िया बढ़िया क्योशन कैसे लेगे अच्छे लेगे होने वीडियो को लाइक कर दो शेयर कर दो सभी लोग झाली येगा जीत ही ना राएगा जीओ है लेगे हो जदकर कर दो सभीड़िया है टोस्तों येश्ड़िया आजले ककर दो सवी प्यारे बढ़ियाए थान हो जो जिक दोस्तों ये टोंशन कizard साचे कर दो